नमस्कार दोस्तों, क्लास एट्थ महाराष्टर स्टेड वोर्ड, मैथेमेटिक्स, चाप्टर नमबर टेन, डिविजन आप पॉलिनामेल्स तो इस चाप्टर में डिविजन स्वाल करने से पहले हमें पॉलिनामेल्स क्या होते हैं वो समझना जरूरी है तो वीडियो शुरूर करने से पहले आप सभी को अनुरुद है कि चानल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेर करें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं तो पॉलिनामेल्स क्या होता है दिखें ऐसा अलजेबरिक एक्सप्रेशन्स जिसमें हर वेरियेबल का एक्सपोनेंट नॉन निगेटिव इंटिजर होगा या होल नंबर होगा तो दिखें अगर हम यहाँ पे एक एक्सपोनेंट यहाँ पे पॉजटिव होना चाहिए और वो इंटिजर होना चाहिए या फिर जिरो होना चाहिए अब यहाँ पे एक्स रेस्ट पावर जिरो होता है x raised to power 0 की value 1 1 into 8, 8 होगा क्योंकि exponent का एक rule है किसी भी number का exponent अगर 0 होता है तो वो value 1 होती है तो 1 into 8, 8 होगी value अब यहाँ पे exponent x का 1 है 2 है, 3 है तो सभी 0 या 0 से greater सभी integer होंगे तो यह कहलाएगा polynomial तो polynomial की definition है तो हमने यहाँ पे polynomial की definition लिखी है an algebraic expression in which index of a variable in each term is a whole number हर term में जो variable होगा उसका index whole number ही होगा अब whole numbers का होता है whole numbers के लिए symbol w होता है और जो 0, 1, 2, 3, 4 up to infinity यह जो numbers है वो होता है whole numbers तो whole numbers ही exponent होगा variable का तो ही उन्हें हम polynomial कहेंगे अब प्रशना आता है कि कोंसे algebraic expression है जिने हम polynomial नहीं कहेंगे कि suppose 4 into x raise to power minus 1 है plus 3x अब यहाँ पे जो negative number है negative numbers whole numbers नहीं होते है या फिर x raise to power 1 by 5 plus 3x minus 7 not polynomials यह polynomials नहीं है क्योंकि जो fraction होता है वो भी whole number नहीं होता 1 by 5 fraction है जिसे इक 2 by 3 5 by 7 denominator से numerator को अगर divide नहीं होता है तो वो fraction होता है तो अब यहाँ पे 2 fractions हैं तो अगर ऐसे fractions variable के index में आ जाए तो वो polynomial नहीं होता तो अब हमें यहाँ पे polynomial का ही division करना है इसका मतलब variable के जो exponents हैं वो whole numbers ही होंगे whole numbers मतलब 0, 1, 2, 3, 4 up to infinity ऐसे numbers होंगे अब हमें इनका division करना है तो division शुरू करने से पहले एक और बात हमें जरूरी है प्रता करने ओध डिग्री आपो पलना मेल किसी भी पलना मेल की डिग्री अब डिग्री क्या होती है जो भी पलना मेल होगा सपोस 3x raised to power 5 plus 8x raised to power 7 minus 8x raised to power 3 plus 2x square plus 7 अब इस पलना मेल में variable का highest exponent किसी भी term में वो होता है डिग्री आप दो पलना मेल अब जो highest exponent है यहाँ पे 5, 7, 3, 2 इनमें सभी में highest 7 है तो इस पलना मेल की जो डिग्री होगी वो होगी 7 variable का highest exponent in any term of the पलना मेल is called degree of the पलना मेल तो हमने यहाँ पे डिफिनेशन लिखी है highest index of a variable in any term of the पलना मेल highest index variable का किसी भी term में देगे पलना मेल में is called the degree of that polynomial अब यह degree मालम होना क्यों जरूरी है यहाँ पे कि अगर किसी पलना मेल को अगर हमें दिसरे पलना मेल से डिवाइड करना है तो जिसे डिवाइड करना है उसकी degree greater होनी चाहिए जिससे डिवाइड करना है मतलब सब्सक्राइड करना है अगर हमें डिवाइड करना हो तो डिगरी 2 से कम होनी चाहिए या फिर equal होनी चाहिए तब ही हम इसे डिवाइड कर सकते हैं नहीं तो हम डिवाइड नहीं कर सकते हैं तो इसलिए हमें डिवाइड करना है उसकी डिवाइड करना है तो यह अगर dividend है और यह divisor है तो dividend की degree हमेशा divisor से greater होने चाहिए तब ही हम divide कर सकते हैं अब dividing monomial by monomial monomial by binomial और trinomial क्या होता है कि monomial में एक ही term होती है तो ऐसा polynomial algebraic expression जिसमें एक ही term होती है उसे हम कहता है monomial binomial में 2 terms होता है और trinomial में 3 terms होता है तो monomial को monomial से divide करना है तो यहाँ पे एक rule हमें exponent का पता होना चाहिए अगर a raise to power m को a raise to power n से divide करना है मतलब जिन दो numbers का division करना है उनमें अगर base equal है और division करना है तो exponent में subtraction होगा base एक ही बार हमें लिखना है तो a a की one time लिखना है और exponent में हमें subtraction करना है minus n तो यही rule यहाँ पे division के लिए use होगा या फिर हमें division method से division करना होगा 12 x raise to power 4 को अगर 3 x square से divide करना है तो पहले number से number को divide करें 3 4 जा 12 4 से divide होगा अब यहाँ पे x square है और यहाँ पे x raise to power 4 है तो x raise to power 4 को x square से divide करना है तो x square से अगर हम divide करते हैं तो हमें यहाँ पे मिलेगा x square तो base same है division है तो x raise to power 2 4 minus 2 यहाँ पे होगा 2 तो power 2 x square होगा तो यहाँ x square से divide करना होगा अब इन दोनों का multiply करेंगे तो 12 x raise to power 4 यह आएगा 3 into 4 12 x square into x square अब यहाँ पे a raise to power y into a raise to power y यह rule is होगा multiplication है base same है तो exponent में addition होगी तो यह rule is होगा अब division में अगर इन दोनों का multiplication हम यहाँ पे लिखते हैं तो इन में subtraction करना होता है तो cancellation होकर remainder 0 आएगा तो यहाँ पे remainder 0 quotient 4 x square divisor और यह dividend यह होगा divisor quotient यह dividend और यहाँ पे जो होगा ओ होगा remainder अब next point है वो है to divide a polynomial by a monomial polynomial मतलब एक या एक से ज़्यादा भी term हो सकता है तो उसे हम कहेंगे polynomial अब polynomial को monomial से divide करना है तो यहाँ पे एक example दिया गया है divide 12 x cube plus 18 x square by 6 x इस polynomial को 6 x से divide करना है तो 12 x cube को 6 x से divide करना है तो पहले हमें क्या करना है कि यहाँ पे जितने भी terms लिखने है वो exponent के descending order में लिखने है फिर divide करना है अब divide करते समय क्या है कि हमें find करना होता है कि 6 x को किसे multiply करने के बाद यह आएगा तो हमें क्या करना है इस term को इससे divide करना है तो सबसे पहले term को हमें divide करना होता है इससे तो 6 x 2 x 12 यहाँ पे x का exponent 1 division है तो यहाँ पे x की power 1 3 से minus होगी तो यहाँ पे x की power 2 हो जाएगी तो 2 x square यहाँ पे आजाएगा तो 2 x square से 6 x को multiply करना है तो 2 x 6 12 x x square x का cube होगा x cube के नीचे x cube लिखना है फिर इन दोनों का multiplication होने के बाद जो भी यहाँ पे आएगा उसे हमें subtract करना है यहाँ पे जो होगा उसका sign change होगा अब 12 x cube से 12 x cube minus तो answer यहाँ पे remainder 0 अब जो next term है उसे हमें निचे लेना है 18 x square अब 18 x square को 6 x से divide करना है तो हम यहाँ पे लिखेंगे 18 x square divide by 6 x तो 6 3 is 18 यहाँ पे x की power 1 1 2 minus 1 1 x की power 1 ही रहेगी तो 3 x 3 x से divide होगा 3 x से 6 x को multiply करेंगे तो 6 3 is 18 x into x x square फिर इनका होगा subtraction remainder 0 अब आगे कोई भी term नहीं है remainder 0 आगया तो यहाँ पे division sum up हो चुका है अब यहाँ पे है जो remainder होगा वो होगा 0 यहाँ पे 2 x square प्लस 3 x जो होगा वो होगा quotient मतलब जो हमारा division का answer होगा यह यहाँ पे होगा quotient यहाँ पे remainder और यह तो divisor है जिससे हमने divisor मतलब जिससे हमने divide किया है और जिससे divide किया है वो होता है dividend तो इतने सारे term जो हैं वो हमें पता होने चाहिए तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तो अब आगे का जो वीडियो होगा उसमें हम practice it 10.1 के question solve करेंगे तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद प्रुबस पर्षब यदियो प्रुबस